हेलो फ्रेंड्स, आज हम रिविय करने जा रहा हैं किच्चा सुधी और उपेंदर के फिल्म कबजा के टीजर का जब से फिल्म कबजा के टीजर आया है तब से लोगों को केजिएफ की याद आने लगी है अगर आपने केजिएफ मुवी नहीं देखे हैं तो प्लीज जा करके देख लिजिए क्योंकि जैसे ही आप केजिएफ देखेंगे फिर आपको समझ में आ जाएगा इस फिल्म में भी कुछ हट करके नहीं दिखाया गया है बहुत लोग करी से केजिएफ का चैप्टर 3 भी मान रहे हैं लेकिन कितनी सच्चा ही है ये थोड़ा समझने का प्रयास करेंगे कबजा मुवी के टीजर को रिवियो करने से पहले मैं थोड़ा सा आप लोगों को केजिएफ की याद दिला दूँ जिस तरीके से केजिएफ में केजिएफ यानी की कॉलार गोल्ड फिल्ड को हथियाने के लिए बड़े बड़े दिकच लोग लगे हुए हैं और लास्ट में उसे रौकी भाई हथिया लेते हैं और वहां का वो बॉस बन जाते हैं सुधीप और उपेंदर की फिल्म कबजा पैन इंडिया मूवी हैं इसमें उपेंदर और किच्चा सुधीप की पहली जहलक दिखाई दे रही है साथ ही स्रिया सरन भी इसमें नजर आती हैं जो कि एक राजकुमारी या महरानी का रोल कर रही है कबजा मूवी का जब से टीजर आया है तब से लोगों को केजिएफ की यादसा ताने लगी है डेर मिनट के इस टीजर में आप लोगों को ऐसा लगेगा जैसे कि आप केजिएफ का कोई दूसरा भाग देख रहे हैं कबजा मूवी का जो बैक ग्राउंड है उसमें ऐसा लगता है जैसे कि केजिएफ से ही कोई दून उठाया गया है अगर बात करें केजिएफ और कबजा में क्या सेमिलेरिटी है तो कुछ पॉइंट्स को हम ध्यान में रख सकते हैं जैसे उपेंद्र का लूग और यस का लूग एकदम एक जैसा ही दिखाया गया है जिस तरीके से यस अपनी कार से बाहर निकलते हुए दिखाया देते हैं उसी तरीके से फिल्म कबजा में हमें उपेंद्र भी अपनी कार से बाहर निकलते हुए दिखाया दे रहे हैं जिस तरीके से KGF में लोगों को अंदेरे में रख करकर उनको गुलाम बनाया गया है। उसी तरीके से इस फिल्म के टीजर में भी हमें लोगों को अंदेरे में और गुलामी करते हुए दिखाया गया है। म्यूजिक और टोन भी लगभा लगभा KGF जैसा ही है। आलाज की कबजह मूवी की अगर म्यूजिक की बात करें तो यह म्यूजिक काफी दमदार होने आधा है ऐसा लगता है जैसे कि KGF से काफी सीन को कॉपी किया इसके KGF में हमें एसकी मांकोर होते वोई दिखाया गया था सामने होंगी तब तक हमें इंतिजार करना होगा फिलाल देखते हैं कि ये फिल्म कैसी होने वाली है लेकिन एक बात तो हुता है कि ये फिल्म जब आएगी तो बॉक्स आफिस पर बहुत बड़ा धमाका करेगी फिलाल आप लोगों को कब्जा का टीजर कैसा लगा ये आप हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर पताएं